एक डाउट मेरे पास आता रहता है, जो बच्चे सितंबर 2024 का, चाहे सीए फाउंडेशन हो या सीए इंटरमीडिएट हो, एग्जाम फॉर्म फिल कर चुके हैं, उनको एग्जाम नहीं देना, चाहे कोई भी रीजन हो। सबसे पहली बात बच्चों, अगर डर के कारण अगर ऐसा सोच रहे हो तो प्लीज आप लोग एग्जाम में अपियर कीजिए। लेकिन जिन बच्चों को प्रॉब्लम है, वो चाहते हैं एग्जाम फॉर्म को कैंसिल करना, ऐसा कोई ऑप्शन है नहीं। आप कर क्या सकते हो, सीधा का सीधा एग्जाम में एब्सेंट कर लो। इसके अगला जो एग्जाम होगा जनवरी में, फाउंडेशन और इंटरमीडिएट का एग्जाम जनवरी 2025 में होगा, तो उसका सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना होगा, दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना होगा। सिंपल सा बात है, क्या दोबारा से रजिस्ट्रेशन करना, जिसका जवाब है जी नहीं बच्चों, दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं करना होता, सिर्फ और सिर्फ एग्जाम फॉर्म फिल करना होता है। I hope कि आपका डाउट क्लियर होगा। जब जनवरी 2025 का एग्जाम फॉर्म ओपन होगा, एग्जाम फॉर्म फिलिंग स्टार्ट होगा, Chartered Studies सबसे पहले वीडियो बना करके अपडेट कर देगा। I hope कि आपका डाउट क्लियर हो गया। पैसा रिफंड नहीं मिलेगा, आप चाहते हैं एग्जाम फॉर्म को कैंसिल करना, ऐसा कोई ऑप्शन ही नहीं है। I hope कि आपका डाउट क्लियर। आप ज्यादा से ज्यादा ये कर सकते हैं कि एग्जाम में एब्सेंट कर सकते, चाहे कोई भी आपका रीजन हो। लेकिन मेरा ऐसा मानना है कि प्लीज बच्चों कम से कम एग्जाम दीजिए, जो होगा देखा जाएगा, डरिए नहीं, ज्यादा से ज्यादा आपको सीखने को मिलेगा। बच्चे ऐसा मूड ही बना चुके हैं, उनको एग्जाम नहीं देना। क्या अटेम्प्ट काउंट होता है? जैसे ही आप लोग एग्जाम फॉर्म फिल करते हो, आपका वो एक अटेम्प्ट काउंट हो जाता है, वो एक अटेम्प्ट माना जाता है। सिंपल सा बात है, अगर आप एग्जाम फॉर्म फिल नहीं करते then आपका अटेम्प्ट नहीं माना जाता। I hope कि ये भी डाउट क्लियर हो गया। बेटर है कि आप एग्जाम दीजिए, लेकिन जिन बच्चों को मेडिकल प्रॉब्लम या फैमिली में कुछ इशू हो गया, नहीं देना चाहते तो सीधा का सीधा एब्सेंट कर सकते हैं। कोई भी एडिशनल डाउट है तो यूट्यूब कॉमेंट बॉक्स ओपन है, वहां पे मुझसे पूछ सकते हैं। चैनल पे नए हो तो प्लीज बच्चों सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन में सीए रिलेटेड एक भी डाउट ना रहे। प्लीज बच्चों सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।